नमस्कार दोस्तो मेरी यूट्यूब चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत है दोस्तो आज हम देखेंगे होंडा सीडी 110 का मेरा एक्सपिरियंस और जानेंगे सब कुछ उसके बारे में है और मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि क्या इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो दोस्तो बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को करते हैं स्टार्ट तो दोस्तो सबसे मिलने में आपको एक गाड़ी का ओल ओवर लूप दिखा देता हूँ और कितनी चली है ये गाड़ी और कितनी चली है ये गाड़ी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुरिब 2820 किलोमेटर ये चल चुकी है और दोस्तो अब बात करते हैं इसकी एक्स्पिरियांस की मेरा तो दोस्तो करीब ये 3000 किलोमेटर चलने को आई है तो दोस्तो क्या इसमें कोई फोल्ट आया हुआ है क्या इसमें कोई दिक्कत आती है चलाने में क्या ये स्मूदली चलती है क्या आपको धेर सारे क्वेस्चन आपको मन में क्रियेट होते होंगे तो मैं आपको बता दू दोस्तों ये गाड़ी बहुत अच्छी है इसमें मुझे कोई भी फोल्टाया हुआ नहीं लगता है तो दोस्तों सबसे पहली बात ये है कि इसको लेने में कोई बुरा ही नहीं है तो दूसरा ये दोस्तों कि ये BS6 है तो काफी अभी आजकल के न्यू समुझ चलेगी उसमें भी कोई यहां पर आपको बुराई देखने को नहीं मिलती है तो दोस्तों एक मैं आपको छोटी सी चीज़ बताना चाहता हूं कि यहां पर दोस्तों यह टेंक का जो स्थील यूस किया हुआ है यह दोस्तों थोड़ा हलकी क्योलेटी का है और दोस्त जाएगा इसा फाइबर है यहां पर देख सकते हैं यह सब कुछ फाइबर है यह फाइबर है यह भी यह भी फाइबर है दोस्तों यह नीचे वाली फ्रेम तो दोस्तों यह सब कुछ इसमें फाइबर आता है तो यहां पर आपको एक क्वेस्टन क्रियेट होता है कि कंपनी कई वाले क्यों देते हैं कि दूस्तों यहां पर के मामलें में आपको में बात करूं तो कम्पनी वाले क्या करते कि average को बढ़ाने के लिए ज्यादा देने के लिए यहाँ पर आपको गाड़ी का जो वजन होता है वेट होता है उसको कम कर देते हैं तो अगर हमें वेट कम करना होता है तो हम क्या करेंगे यह देखो यह स्टील की quality है इसको लोग कर देंगे ताकि वजन कम हो जाए यहाँ पर फाइबर यूश कर देंगे यह देखी यह पर यह पेले क्या होता था कि पत्र का आता था तो यह आंपर यह लकी quality है यह खे कर दोस्तों तो दोस्तों मिली आपको बताना जाता हूं इस में यह कोई बूरा ही नहीं आंट यह गाड़ी करेगी थो हीोट आप़ नुख्सान प्ड़ना पमें पर आपको अगल तो यह इक है आपको प्रजी को आपको वी मतलब करें दोस्तों ़ेस हो आहराने वाले या two wheel ले लो तो उसमें यह कोई चींता करने वाली बात नहीं है पर दोस्तों बफावन्स के बारे में मैं आपको बताऊं तो यह मतलब कि जोरदार चलती है यह गाड़ी उसमें कोई बुरा है नहीं है दोस्तों बहुत ही अच्छी चलती है गाड़ी बहुत स्मूध चलती है स्पीड में चलती है 110 सिसी का एंजिन है इसमें और दोस्तों BS6 है न्यू टेकनोलोजी है तो दोस्तों इसको लेना ही चाहिए मैं इसको नहीं देने की इसको नहीं लेने की सला तो बिल्कुल नहीं दूँगा अगर आपका बजेट है अगर आप गाड़ी लेना चाहते है अ यह सब कुछ यह फाइबर यू स्किया हुआ है चीज बताने देवा करब यह इंजिन के यह पत्र आता है ये भी extra accessories में आता तो दोस्तों 1500 रुपे में आपको company वाले सभी extra accessories दे देंगे उसके बाद तो मुझे कुछ लगता नहीं है कि इसमें कोई भी कमिया तो मुझे लगी नहीं रही है इसमें बहुत अच्छी गाड़ी है लेने लायक है और दोस्तों एक बात को आपको खास दियान रखना है मैं एक छोटी सी चीज आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों क्या होता है यह है self switch में आपको पिछले वीडियो में भी बताया था इसको अगर आप बीच में रखते हैं फिर उसके बाद यहां पर करते हैं अगर आपको गाड़ी बंद करनी है तो क्या करते हैं इसको बेसिकली बंद कर देते हैं फिर किसी को यह आदत होती है कि की को बंद नहीं करते हैं और यह से ही नीचे उतर जाते हैं दोस्तों आपको खास दियान रखना है कि यहां से बंद करने के बाद इस की को बं तर जाएगी बिल्कूल दोस्तों में यह करीब आठरा पंदर आठरा दिन पिले यह थोड़ा एक्सप्रियंस हो चुका था फिर मैंने यहां से बंद चालू करना सीख लिया तो आप यहां से भी बंद चालू कर सकते हैं इसमें कोई है नहीं देखिया यह मैंने चालू कर दिय वीडियो की भी समापती करता हूं तो दोस्तों लेने लायक है अगर आपको वेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को दबाना ना बूला है